नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Adda247 PCS के चैनल पर और मैं हूं विशिष्ट मिश्रा। उत्तर प्रदेश राज्य लोक सेवा आयोग की तरफ से एक विज्ञप्ति जारी की गई है और जिसमें बताया गया है कि 2023 की उत्तर प्रदेश अपर सबॉर्डिनेट की जो परीक्षा हुई थी उसका परिणाम घोषित करने के घोषित किया जा चुका था पहले ही, उसके कट ऑफ को जारी किया गया है। और जो छात्र प्रारंभिक परीक्षा या मुख्य परीक्षा में शामिल हुए थे वो छात्र अपने मार्क्स को वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। उनके पास एक ओटीपी आएगा और उसके द्वारा आप अपने नंबर, कितने नंबर आपने अर्जित किए थे, अगर आप प्रारंभिक परीक्षा के स्तर पर एलिमिनेट हुए थे तो प्रारंभिक परीक्षा का मार्क्स, अगर मुख्य परीक्षा के स्तर पर एलिमिनेट हुए थे तो मुख्य परीक्षा के मार्क्स आप देख सकते हैं। उसी प्रकार पूरे मार्क्स आप अगर इंटरव्यू के स्तर पर एलिमिनेट हुए हैं तो आप पूरे मार्क्स या जो सफल असफल कैंडिडेट है सबके एक प्रकार से मार्क्स घोषित कर दिए गए हैं उत्तर प्रदेश राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा। साथ ही साथ लोक सेवा आयोग ने कट ऑफ की लिस्ट भी जारी की है कि कितना न्यूनतम अंक जो छात्र पाए हैं, न्यूनतम अंक किस छात्र को मिल, मतलब न्यूनतम अंक जो छात्र मिले हैं, जिस छात्र को भी मिले हैं, वो कितने न्यूनतम अंक आखिर मिले हैं, कि उस न्यूनतम अंक से आपको आइडिया लगता है कि आने वाले वर्षों में आप किस हिसाब से क्वेश्चंस को करेंगे, कितना अटेम्प्ट रहना चाहिए आपका और उस अटेम्प्ट में कितने क्वेश्चंस ऑलमोस्ट सही होने चाहिए, ये आपको एक आइडिया लग जाता है। तो कट ऑफ का विश्लेषण करने के लिए हम लोग यहाँ पर हैं। तो जो हमारी टीम ने विश्लेषण किया है वो ये आपको बताया है कि जो कट ऑफ है वो 125 अंक गई है और ये जो आयोग ने घोषित किया है कट ऑफ, ये बताया कि 125 अंक, भाई ये 125 क्या है, मार्क्स हैं। ये कह रहा है कि अंतिम अभ्यर्थी के प्राप्त प्राप्तांक हैं, जो लास्ट सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं उसके द्वारा जो अंक अर्जित किया गया है वो 125 है। यानी कि जो भी छात्र 125 से अधिक अंक पाए हुए थे 2023 की प्रारंभिक परीक्षा में, वो छात्र सफल घोषित किए गए थे प्रारंभिक परीक्षा में और उनको मेंस में बैठने की अनुमति दी गई थी, वो एलिजिबल हुए थे मुख्य परीक्षा में बैठने के। यानी कि आगे आने वर्ष वाले वर्षों में आपकी क्या रणनीति होनी होनी चाहिए, रणनीति ये होनी चाहिए कि आप कहीं ना कहीं 125 का बैरियर क्रॉस करें। तो 125 के बैरियर को क्रॉस करने के लिए आपको कम से कम 130, 135, 140 का टारगेट रखना चाहिए। अगर इनको हम क्वेश्चंस में कन्वर्ट करें तो चूंकि हमें पता है कि जो पेपर होता है वो आपका 200 अंकों का होता है, 200 मार्क्स का ये पेपर होता है, 200 नंबर का ये पेपर होता है 200 मार्क्स का। और 200 मार्क्स के पेपर में आपके क्वेश्चन कितने होते हैं, 150 क्वेश्चंस होते हैं। यानी कि आपका एक क्वेश्चन करीब करीब बैठता है 1.33 मार्क्स का। तो अगर <clears throat> अगर कोई छात्र 125 नंबर पा रहा है, चूंकि आयोग ने भी ये नहीं जारी किया गया है कि कितने क्वेश्चन एलिमिनेट किए गए थे, कितने क्वेश्चंस को कंसीडर किया गया है, कई बार कुछ क्वेश्चंस गलत होते हैं तो उनको आयोग गिनता नहीं है, तो आप एग्जैक्ट अभी नहीं बता सकते जब तक आयोग अपना आंसर की नहीं जारी कर देता और ये नहीं बता देता कि किस कितने क्वेश्चंस को हटाया गया था, अंकों के निर्धारण में कितने क्वेश्चंस को हटाया गया था। लेकिन फिर भी अगर आप एक हिसाब लगाएं तो चौरानबे से पंचानबे के क्वेश्चंस के बीच ये कहीं कहीं अंक बैठता है, कहीं ना कहीं चौरानबे क्वेश्चन के आसपास बैठता है। तो आगे आने वाले वर्षों में ये अनारक्षित वर्ग की हम बात कर रहे हैं, अनरिजर्व कैटेगरी की बात कर रहे हैं, आपको इसी को फिलहाल आधार मानना चाहिए, क्योंकि आप अपने लिए हायर गोल सेट करेंगे तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं आप सर्वाइव कर जाएँगे अगले आने वाले वर्षों में। चूँकि लगातार कंपटीशन बढ़ रहा है, अपीयर होने वाले छात्रों की संख्या बढ़ रही है और सीट्स देखें तो ज़्यादा सीट्स में सीट्स की संख्या में वृद्धि नहीं हो रही है, सीट की संख्या में देखा जाए तो कमी ही देखी जा रही है, ठीक है। तो पिछले वर्ष की तुलना में आगे कंपटीशन अधिक होगा, तो आपको टारगेट क्या रखना है, कहीं ना कहीं टारगेट आपको 100 क्वेश्चन का रखना होगा, 100 क्वेश्चंस का रखना होगा। 100 क्वेश्चन का अगर आप टारगेट रख के चलते हैं तो कहीं तब जाके कहीं आप अपने आप को इंश्योर कर पाएँगे, क्योंकि सफल जब आप तभी सफल होंगे जब आप अपना बेंचमार्क हायर सेट करेंगे। और आप ये भी देखते होंगे हर वर्ष की परीक्षा के बाद कि दो तीन क्वेश्चन डिस्प्यूटेड होते हैं और उनको बाद में आयोग हटा देता है, तो उन डिस्प्यूटेड क्वेश्चंस से भी आप पर, आपकी सफलता पर कोई असर ना पड़े, तो आपको 100 क्वेश्चंस का टारगेट रखना चाहिए और 130 से 135 नंबर का टारगेट रखना चाहिए। उस हिसाब से आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, उसी हिसाब से आपको सफलता मिलेगी, उस हिसाब से आपको देखना है। उसी प्रकार जो कट ऑफ घोषित की गई है, उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जाति, उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जनजाति की 112 क्रमशः 109, पिछड़ा वर्ग, उत्तर प्रदेश के अन्य पिछड़ा वर्ग, उत्तर प्रदेश के ओबीसी कैटेगरी की 128 नंबर कट ऑफ गई है। आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के जो ओबीसी हैं उनकी cut off general general category से ज्यादा गई है। तो ओबीसी वाले बच्चों के लिए ये एक एनालिसिस हो सकती है कि आप देखें कि जनरल कैटेगरी से ज्यादा गई। एक चीज और इसमें देखने योग्य है कि ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ भी जनरल कैटेगरी से ज्यादा गई है, एक सौ उनतीस नंबर गई है ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ, ठीक है। और देखिए उत्तर प्रदेश के डीएफएफ की कट ऑफ 122 नंबर है, समाज के उत्तर प्रदेश के समाज के पीएच कैटेगरी की कट ऑफ 99 है, एक्स आर्मी की कट ऑफ 104 है, महिला की कट ऑफ 124 है। उसी प्रकार उप निबंधक पद और विधि अधिकारी के लिए जो पेपर हुआ था, यही पेपर था, कॉमन पेपर था, उसके लिए cut off reserve unreserved category की 121 है, अनुसूचित जाति की 90 नंबर है, अनुसूचित जनजाति की 78 नंबर है, ठीक है। इसी प्रकार आप अपने कट ऑफ देख सकते हैं और आप अपने मार्क्स को भी जाकर देख सकते हैं कि आपको कितने अंक मिले थे प्रारंभिक परीक्षा में। वेबसाइट पर जाइए, आपके फोन नंबर पर एक ओटीपी आएगा और उस ओटीपी को डालकर आप अपने नंबर देख सकते हैं, ठीक है। ये जो कट ऑफ जारी किया गया है ये मुख्य परीक्षा के लिए भी जारी किया गया, सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा 2023 के लिए कट ऑफ जो जारी किया गया है, उप जिलाधिकारी जिसके 41 पद थे, 41 वैकेंसी थी एसडीएम पद के लिए, उसमें अनारक्षित पद पर, अनारक्षित श्रेणी में यानी अनरिजर्व कैटेगरी के लिए अधिकतम अंक जो मिला है, जिस छात्र को अधिकतम अंक मिला है उसके मार्क्स कितने हैं, आठ सौ सतासी मार्क्स हैं, 887 मार्क्स हैं, और जो अंतिम, अंतिम चयनित छात्र है उसका आठ सौ सत्तावन नंबर है। देखिए केवल 30 अंकों में ही, 30 अंकों में ही खेल हो गया, 30 अंक के अंदर खेल हो गया पूरा, ठीक है। मतलब आठ सौ सत्तासी मैक्सिमम नंबर, आठ सौ सत्तावन मिनिमम नंबर अनरिजर्व कैटेगरी के। उसी हिसाब से आप लगा लीजिए डिफरेंट कैटेगरी के मार्क्स आप देख सकते हैं। यानी कि जो 1500 अंकों का पेपर होता है मेंस का, मेंस का जो 1500 अंकों का पेपर होता है उसमें लगभग 800, 850 से ज्यादा आपको टारगेट करना चाहिए, 900 का टारगेट आपको लेकर चलना चाहिए, ठीक है।
यानी कि अब देखिए 60 परसेंट से ऊपर की कट ऑफ जा रही है मेंस एग्जाम में, मेंस एग्जाम में भी, ठीक है। पहले ये कट ऑफ 60 55 परसेंट रहा करती थी, अब 60 से पैंसठ परसेंट आपको टारगेट लेकर चलना है। इन कट ऑफ से आप ये एनालिसिस कर सकते हैं। तो एक हिसाब से पूरा आपको निचोड़ ये निकलता है कि आप जो है 60-65 परसेंट के लिए फाइट करें और जिन बच्चों को अपने अंक देखने हैं 2023 की परीक्षा में सम्मिलित हुए थे वो वेबसाइट पर जाकर अपने अंक देख सकते हैं और कट ऑफ की कितने वो कितने नंबरों से चूक गए परीक्षा में वो भी देख सकते हैं, जिससे आपको आने वाले वर्षों में, आने वाली परीक्षाओं में आपको एक आइडिया लग सकेगा कि आपकी तैयारी कितनी थी, आपने कितना दिया और कितने मार्क्स आपको अर्जित हुए और उस, उस तरह आपको सफल होने के लिए कितनी और मेहनत की आवश्यकता है। तो फिर इसी जानकारी के साथ मैं आया था कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपने प्रारंभिक परीक्षा और मुख्य परीक्षा का 2023 की अपर सबॉर्डिनेट की परीक्षा के कट ऑफ घोषित कर दी है। आप वेबसाइट पर जाके अपने मार्क्स को।